ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। धीर साहब, अभी आपसे बात हो रही थी, जैसे कि आपने आप पार्टी के बारे में बोला, ऐसी अनेक कांग्रेस भी आपके सामने ऑप्शन थी, दूसरी पार्टियां थी, लेकिन भाजपा ही क्यों ज्वाइन किया आपने?
आपकी जानकारी के लिए मैं तकरीबन सारी ज़िंदगी जब से मैं वोटर बना, मैं भारतीय जनता पार्टी को ही देता रहा हूँ। हमारे पहले माननीय वाजपेयी साहब यहाँ से खड़े हुए थे, जब मैं 18 साल का हुआ या एक उस समय जो भी एज थी, तो इक्कीस साल थी जो भी, तो उस समय मैंने पहला वोट ही भारतीय जनता पार्टी को दिया था। और उसके बाद आपको पता है कि देश में हालात ऐसे हो गए चौरासी के बाद तो कांग्रेस के पास जाने का कोई मतलब भी नहीं था। और मैं हमेशा ही भारतीय जनता पार्टी के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जुड़ता रहा। लेकिन 2002 में मैंने वॉलंटरी रिटायरमेंट लेकर अपने ऑफिस से, मैं state trading corporation of India में असिस्टेंट मैनेजर था, तो उसके बाद मैं रिटायरमेंट के मैं एक्टिव पॉलिटिक्स में आ गया, भारतीय जनता पार्टी के साथ काम करता रहा। और अभी मैंने हाल ही में पिछले साल कुछ वजह थी मैंने वो छोड़कर, शायद ये मेरा सौभाग्य था कि हमारे यहाँ पर इस क्षेत्र में 30-35 साल से एमएलए जो बनता था कांग्रेस का ही बनता था, कोई बीजेपी का।
तलविंदर सिंह मारवा,
हाँ, वो पंद्रह साल मरवा साहब भी रहे, उससे पहले भी कांग्रेस के ही रहे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट खड़े होते थे वो कांग्रेस को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा पाए, इसलिए वो, वो चलते रहे। शायद मेरा सौभाग्य था कि मैं भारतीय जनता पार्टी से निकलकर आम आदमी पार्टी ज्वाइन की और ये प्रभु की कृपा से ये जो कांग्रेस का गढ़ था वो मैंने तोड़कर तो आम आदमी पार्टी की झोली में ये सीट दी है। और मैं शुरू से भाजपा का सदस्य रहा हूँ, काम किया है और ये मेरी घर वापसी है।
लेकिन आप में क्यों गए फिर? उस समय कांग्रेस में जा सकते थे, दूसरी पार्टियां थी, ठीक है, आप शुरू से भाजपा के समर्थक रहे।
तो जी, अन्ना जी का जो आंदोलन था वो एक वाकई ही प्रभावित करने वाला था। लोग करप्शन से दुखी थे, महंगाई से दुखी थे, बिजली के बिलों से दुखी थे, तो इन सब बातों से दुखी होकर कांग्रेस का तो उसमें रूल था दिल्ली में भी सेंटर में भी, तो वहाँ तो जाने का मतलब ही नहीं था क्योंकि लोग कांग्रेस की वजह से दुखी थे। तो उसमें जाकर एक अपने आप और हाँ रास्ते है।
और लोगों को दुखी करना और स्वयं को दुखी करना वो आपको रास नहीं आया। जी, तो लगा कि नहीं भाजपा ही एक ऑप्शन है,
हाँ जी, क्योंकि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी मेरी माँ पार्टी थी, जहाँ मैं शुरू से रहा। मैं जितना भी कर्म किए भाजपा के साथ रहकर एक अच्छा लोगों का सहयोग करता रहा, तो मैंने उसी में जाना पसंद किया।
इसलिए आप भाजपा ज्वाइन किया आप।
हाँ जी,
तो क्या लगता है कि भाजपा में चुनाव लड़ेंगे आप?
ऐसा है, ये तो हमारे पार्टी के जो सीनियर नेता हैं ऊपर, ये वो देखेंगे यहाँ से पहले जो कांग्रेस में किस आदमी ने सेंध लगाई, क्या किया, अब अब भी वो देखेंगे हमने किसको खड़ा करना है। तो ये जो निर्णय है तो पार्टी की हाई कमान है वही करेगी।
पार्टी की जो कमान है वो करेगी, आप नहीं करेंगे, लेकिन आप एक कार्यकर्ता के भांति काम करते रहेंगे। अरविंद केजरीवाल, नरेंद्र मोदी, दोनों में कुछ तुलना है या कोई तुलना नहीं है?
ऐसा अरविंद केजरीवाल जी पहली दफ़ा मुख्यमंत्री बने दिल्ली के और मोदी साहब बहुत समय से गुजरात में मुख्यमंत्री हैं, दस ग्यारह साल मुख्यमंत्री रहे और भाजपा का ही काम देखते रहे, भाजपा के साथ रहे। उनका जो तजर्बा था, उनका बहुत ज़्यादा एक अच्छा तजर्बा है और मोदी साहब जैसे प्राइम मिनिस्टर जैसे मिले, ये हमारे देश का सौभाग्य है कि हमें एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर मिला है जो देश को आगे बढ़ने में बहुत सहयोग दे रहा है, विकास का मंत्र दे रहा है और उनके जो विचारधारा है बहुत क्लियर है देश को आगे बढ़ाने के लिए। और ख़ासकर अब जो उनकी विचारधारा है दिल्ली को एक वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने के लिए, दिल्ली को साफ़ सुथरा रखने के लिए, पूरे देश को ही जो स्वच्छता अभियान उन्होंने छेड़े हैं, तो मेरा ख्याल इससे हमारा देश बहुत तरक्की की ओर बढ़ेगा। यहाँ तक अगर देखें तो मोदी साहब की जो तारीफ़ है श्रीमान केजरीवाल साहब ने की है, शीला दीक्षित, शीला दीक्षित, हाँ।
उनका उनका झाड़ू ले लिया उन्होंने। जी, उनका झाड़ू ले लिया और सबके हाथ में थमा दिया।
हाँ जी, शीला दीक्षित ने भी उनकी काफ़ी तारीफ़ की है। और यहाँ तक अगर आप अगर देखो फ़ॉरेन में भी बराक ओबामा जैसे राष्ट्रपति इतने ताकतवर देश के हैं, उन्होंने भी मैन ऑफ एक्शन मोदी जी को, तो इस हाँ छब्बीस जनवरी को बुला भी रहे हैं।
उसको बुला भी रहे हैं छब्बीस जनवरी को।
तो ये भी एक मेरा ख्याल, मेरे को नहीं पता कि पहली दफ़ा ये अमेरिका से कोई गेस्ट आ रहा है, तो ये मोदी जी का एक करिश्मा है, उनमें जो लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं सबको साथ लेकर आगे चलने की, और वो सच्चे मन से देश की सेवा कर रहे हैं।
पहली दफ़ा पहली दफ़ा, जी हाँ।
और ऐसे प्रधानमंत्री अगर कुछ वर्षों पहले हमारे पास आ जाते तो आज हमारा देश कहाँ से कहाँ तक होता।
मतलब आपने आत्ममंथन, आत्मचिंतन करने के बाद फिर से अपनी पुरानी पार्टी में गए और आपको लगा कि ये आपका घर है।
हाँ जी बिल्कुल, मैंने सोच विचार के पार्टी, और जब तक अब मेरी ज़िंदगी है, खून का एक भी कतरा जब तक मेरे शरीर में है, मैं भारतीय जनता पार्टी के द्वारा देश की सेवा करता रहूँगा।
चाहे आपको टिकट मिले ना मिले, चुनाव लड़े ना लड़े, वो कोई मैटर नहीं।
नहीं, उसमें कोई इतना मैटर नहीं है कि एक कम से कम क्लियर जो विचारधारा वाली पार्टी है उसके साथ काम करना वैसे भी अच्छा लगता है।
तो इस विचारधारा के प्रभाव में आपको लगता है कि आज की तारीख में आपने एक दुनिया देखी, सरकारी नौकरी भी की, साथ साथ आपने राजनीतिक जीवन भी जिया और एक जो किसी राज्य का जो एक पद होता है, सर्वोच्च पद, मुख्यमंत्री से बड़ा पद, उसको भी सुशोभित किया आपने। इसमें जो विचारधारा का जो संक्रमण काल चल रहा है, जो लोग एक दूसरे भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, इसकी क्या वजह मानते हैं आप?
तो कोई मैं तो सिर्फ सेवा ही करना चाहता हूँ। मैं 1969 से दिल्ली सिविल डिफेंस में एक मेंबर की हैसियत से भर्ती हुआ था और साउथ डिस्ट्रिक्ट में मैं चीफ वार्डन की पोस्ट तक गया और जनता की निष्काम सेवाएं करते करते मैंने दो राष्ट्रपति पदक लिए हैं। 2005 में President of India Meritorious Service Medal और 2010 में President of India Distinguished Service Medal मैंने लिए हैं। तो मैं किसी लालच में या किसी उसके लिए नहीं, मैं जनता की सेवा करता रहा। और यही कारण था जब मैं बिल्कुल समाज में मिक्स हुआ पड़ा था, लोगों के बीच जाता था, उनके दुख दूर दूर करते थे, लोगों के लिए हम काम करते थे। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह रही हमारे इलेक्शन में मेरे काम आने के लिए कि हमने कांग्रेस के गढ़ में यहाँ पर सेंध लगाई और इलेक्शन जीते थे।
जी, तो लगता है कि इस बार भी आप सेंध लगाएंगे और दिल्ली में भाजपा की सरकार बनेगी।
इसमें कोई शक नहीं है कि दिल्ली में भाजपा की सरकार बनने जा रही है, क्योंकि लोगों के माइंड क्लियर हैं, लोगों के लिए कौन कम सक, काम कर सकता है, लोगों की समस्याएं कौन दूर कर सकता है। अब लोगों को अस्थायी सरकार नहीं चाहिए, उनको स्थायी सरकार चाहिए। जैसा कि नरेंद्र मोदी साहब ने अपने देश को एक पार्लियामेंट जो पक्की स्थायी सरकार के रूप में उन्होंने हमें एक दिया है। और अब लोग ये भी चाहेंगे दिल्ली में जो भी सरकार बने वो ये नहीं कि उनचास दिन की बने या एक सौ उनचास दिन की बने, वो चाहते हैं कि पूरे पाँच साल सरकार वो चले जो जनता के लिए काम करे।
या बहुरों की बने। तो दिल्ली में मुख्यमंत्री कौन होगा, आपको क्या लगता है? आपके हैं
ऐसा ये एक पार्टी का फैसला है। मेरा ख्याल अभी तक जितना भी मैंने पढ़ा है, सुना है, देखा है, आज तक जो डिसाइड करती हैं या विधायक करते हैं या पार्टी अपने हिसाब से करती हैं, तो ये उस समय के विधायकों के ऊपर होगा या पार्टी के ऊपर होगा, वही डिसाइड करेंगे भाई कौन सा मुख्यमंत्री किसको बनाएं जो दिल्ली को बेहतर बना सकता है।
लेकिन अभी बात चल रही है कि महिला को, किसी महिला को मुख्यमंत्री बनाने की बात, मीनाक्षी लेखी का नाम आया है, स्मृति ईरानी का नाम आया कि दस साल पहले उन्होंने चुनाव लड़ी चांदनी चौक से, और हर्षवर्धन भी हैं, डॉक्टर जगदीश मुखी, कई नाम इस तरह से आए हैं।
नहीं, जिसको पार्टी अच्छा समझेगी, पर एक ये अच्छी बात है कि अगर महिलाओं को भी आगे लाया जाए तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है। ये एक बहुत अच्छी बात होगी कि महिलाओं को आगे लाया जाए। बाकी पार्टी का जो आदेश होगा उस समय विधायकों को या विधायक जो चाहेंगे उस समय तो वही होगा। अभी इसके बारे में कुछ कहना, इतना जल्दी कुछ कहना ठीक नहीं है।
धीर साहब, हमारी बातचीत जारी रहेगी, वक्त है छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम फिर मिलते हैं।